हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं आईबी की असिस्टेंट ऐसे और दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं एमटीएस के दोस्तों जो प्रीवियस ईयर था उसके मॉडल पेपर पे वार। और दोस्तों बहुत से लोग यहाँ पर कह रहे थे सर कि आईबीएस का जो पेपर होता है उसका दोस्तों किस फॉर्मेट पे होता है, क्या दोस्तों लेवल होता है क्वेश्चन का। तो आज हम यहाँ पर सारी कुछ देखेंगे। तो हम मॉडल पेपर पे दोस्तों हम यहाँ पर वर्क करने जा रहे हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं सभी को गुड इवनिंग करना चाहूँगा, भर भर के तन्मय, मधुस्मिता, सभी को दोस्तों यहाँ पर गुड इवनिंग। इको हो रहा है तो जस्ट अ मिनट, अभी साउंड सही है क्या? अभी साउंड सही है? अगर एक सही है तो एक बार थम्स अप कर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पर सभी लोग एक बार फटाफट से शेयर कर देंगे। और साथ में दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, ठीक है, डन है, ठन है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ेंगे दोस्तों इसी के साथ मोटिवेशनल कोट की तरफ। जिंदगी में सफलता पाने के लिए थोड़ा जोखिम उठाना पड़ता है, जिंदगी में सफलता पाने के लिए थोड़ा जोखिम उठाना पड़ता है। सीढ़ियां चढ़ते समय ऊपर जाने के लिए दोस्तों नीचे की सीढ़ियों से पैर हटाना पड़ता है, नीचे के सीढ़ियों से पैर हटाना पड़ता है। दोस्तों अगर आप लाइफ में दोस्तों आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपका ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको आगे बढ़ना है तो पीछे वाला कदम जो है वो आगे लाना पड़ेगा। और इसी मोटिवेशनल कोट के साथ हम आगे बढ़ेंगे। सभी लोग फटाफट से क्या करेंगे दोस्तों, यस टाइप करेंगे अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस आपके लिए क्लियर है। और भाई साहब यहाँ पे कुछ पूछ रहे हैं तो फटाफट से बता देंगे और हम पहले क्वेश्चन के साथ बढ़ जाएंगे और फटाफट से शेयर भी सभी लोग कर देंगे, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे बढ़ते हैं, सभी का यस यस आ चुका है। पहला प्रश्न दोस्तों आपके सामने ये रहा दोस्तों, the Buddha Charita was written by. दोस्तों बुद्ध चरित्र किसके द्वारा लिखी गई थी? यहाँ पे अमर सिम्हा के द्वारा, भाषा के द्वारा, वीर सेना के द्वारा या फिर अश्वघोष के द्वारा लिखी गई है। यहाँ पे तन्मय ने सबसे पहले आंसर दिया है, ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं तन्मय। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए यहाँ पर अश्वघोष, अश्वघोष उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहाँ पे अश्वघोष हो जाएगा। देखिए दोस्तों ये महाकाव्य है, ठीक है, बुद्ध चरिता जो है दोस्तों महाकाव्य है, ठीक है। कौन से लैंग्वेज में लिखी गई दोस्तों? संस्कृत लैंग्वेज में लिखी गई। कौन से दोस्तों? संस्कृत लैंग्वेज में लिखी गई है। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं बुद्ध चरिता जो है वो दोस्तों उसमें बुद्ध जी के बारे में बताया गया है। और दोस्तों बुद्ध जी का नाम रियल नेम क्या था दोस्तों? सिद्धार्थ। क्या दोस्तों? सिद्धार्थ उनका रियल नेम था। उनके फादर का नाम क्या था दोस्तों? सुदोधना। क्या दोस्तों? सुदोधना उनके फादर का नाम था। और पुत्र का नाम दोस्तों क्या था? राहुल था। ये भी पूछा जाता है आपसे। कब जन्म हुआ था दोस्तों इनका? पाँच सौ तिरसठ बीसी लुम्बिनी में हुआ था। कहाँ पे दोस्तों? लुम्बिनी नेपाल में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, अगले सवाल के लिए बढ़े। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा। चलिए दोस्तों यहाँ पर है the new rupees ten currency note of India has the motive of which among the following on the river side. दोस्तों भारत के नए दस रुपए के नोट में दूसरी तरफ निम्नलिखित में से दोस्तों किसका चित्र है? जगन्नाथ टेम्पल है, लिंगराज मंदिर है, बृहदेश्वर टेम्पल है या फिर दोस्तों कोणार्क सन टेम्पल है। यहाँ पे कह रहे हैं सर कोणार्क होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे कोणार्क करेक्ट आंसर है या फिर नहीं? तो दोस्तों जितने लोग कोणार्क कोणार्क कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों कोणार्क मंदिर है कहाँ पे दोस्तों? ये आपको मिलेगा दोस्तों उड़ीसा में। कहाँ पे दोस्तों? उड़ीसा में। कोणार्क को दोस्तों हम लोग किस नाम से जानते हैं? ब्लैक पगोड़ा के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से दोस्तों? ब्लैक पगोड़ा के नाम से भी जानते हैं। अच्छा दोस्तों कोणार्क मंदिर किसने बनवाया दोस्तों? नरसिम्हा देव ने बनवाया। किसने दोस्तों? नरसिम्हा देव वन ने बनवाया है। ये भी सवाल आपसे पूछा जाता है। देखिए दोस्तों ये सारे के सारे मंदिर जो हैं वो तो सारे नहीं, यहाँ पे दोस्तों बृहदेश्वर की अगर मैं बात करूँ, ये दोस्तों आपको तमिलनाडु में मिलेगा। कहाँ पे दोस्तों? तमिलनाडु में। तमिलनाडु में भी दोस्तों कहाँ पे? थंजावुर में। किसने बनवाया था दोस्तों इसको? इसको बनाया था राजा राज चोल वन ने। किसने दोस्तों? राजा राज चोल वन ने बनवाया था, ठीक है। और दोस्तों अगर हम बात करें जगन्नाथ मंदिर, लिंगराज मंदिर, ये भी दोस्तों आपको उड़ीसा में देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगले सवाल की तरफ बढ़े। वेरी गुड प्रीतम, अमित, आलोक, ललित, बहुत बढ़िया, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर पूछा गया why is the colour of human blood is red. दोस्तों मानव रक्त का रंग जो है वो लाल क्यों होता है, ये पूछा गया है। बिकॉज ऑफ यहाँ पर myoglobin, because of haemoglobin, because of यहाँ पे इम्यूनोग्लोबिन या फिर बिकॉज ऑफ हेपेटाग्लोबिन। किसकी वजह से दोस्तों? प्रीतम कह रहे सर हीमोग्लोबिन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग हीमोग्लोबिन कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? हीमोग्लोबिन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों आपको पता है रेड ब्लड सेल जो है वो रेड कलर की होती है और इसमें प्रेजेंट होता है हीमोग्लोबिन। क्या होता है दोस्तों? हीमोग्लोबिन होता है। रेड ब्लड सेल की अगर हम बात करें दोस्तों, या ये दोस्तों क्या करता है? ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। किसका दोस्तों? ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। आरबीसी दोस्तों कहाँ पर प्रोड्यूस होता है? तो बोन मैरो में होता है। कहाँ पर दोस्तों? बोन सॉरी बोन मैरो में होता है। और दोस्तों अगर हम बात करें इसका दोस्तों लाइफ स्पैन कब तक ये जिंदा रहता है भाई? लाइफ स्पैन इसका कितना होता है? 120 दिन का होता है। कितना दोस्तों? 120 दिन का, ठीक है दोस्तों। इसको और किस नाम से जानते हैं? इरिथ्रोसाइट के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से दोस्तों? इरिथ्रोसाइट के नाम से भी जाना जाता है। और जब दोस्तों इसकी लाइफ स्पैन खत्म हो जाती है तो ये कहां पर जाकर गिर जाता है? स्प्लिन में जाकर गिर जाता है। कहां पे दोस्तों? स्प्लिन में जाकर गिर जाता है। ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। देखिए दोस्तों इसी तरीके से आपसे पूछा जाता है कि यूरिन का कलर दोस्तों कई बार आपने देखा होगा कि येलो कलर का हो जाता है। येलो कलर का दोस्तों किस वजह से होता है, सभी लोग फटाफट से बताएंगे दोस्तों। कई बार आपने देखा होगा जो यहाँ पे यूरिन होता है वो थोड़ा सा येलोइश कलर का दिखने लगता है। दोस्तों ऐसे क्या चीज़ है जिसकी बढ़ जाने की वजह से दोस्तों ये दिखता है थोड़ा सा येलो कलर का, फटाफट से बताएंगे। यूरिया की वजह से, नीरज कह रहे हैं ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? मधुस्मिता, यूरिया। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पर होता है यूरोक्रोम, यूरोक्रोम बढ़ जाता है दोस्तों, किसकी वजह से? यूरोक्रोम की वजह से दोस्तों होता है यूरोक्रोम, ठीक है। ये आपसे सवाल दोस्तों पूछा जा सकता है, अभी नहीं पूछा गया, अभी सिर्फ पूछा गया था कि ह्यूमन ब्लड जो है रेड क्यों दिखता है। सिमिलरली दोस्तों आपसे पूछा जाता है लीफ, आपने देखा होगा प्लांट की जो लीफ होती है वो ग्रीन कलर की दिखती है, वो दोस्तों आपको पता है उसमें दोस्तों क्लोरोफिल की वजह से कई लोग कहते हैं क्लोरोफिल तो सही है, उसमें दोस्तों एक ग्रीन पिगमेंट होता है, ये भी सही है, लेकिन दोस्तों ग्रीन पिगमेंट ग्रीन क्यों है? क्योंकि दोस्तों उसमें है मैग्नीशियम। क्या दोस्तों? मैग्नीशियम, ये भी याद रखिएगा, ये भी सवाल पूछा जा चुका है एसएससी में, ठीक है, आईबी में भी हो सकता है आगे चल के पूछ लिया जाए। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन उससे पहले क्या करेंगे, फटाफट से एक बार शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों, an instrument that measures the wind speed is called. दोस्तों वायु गति को मापने वाले उपकरण को डैश कहा जाता है। क्या एनेमोमीटर कहते हैं, ओडोमीटर कहते हैं, मैनोमीटर कहते हैं, या दोस्तों बैरोमीटर कहते हैं? जल्दी से बताइए दोस्तों क्या कहते हैं। ए ऑप्शन कह रहे हैं रॉकर्स, ओके, नीरज कह रहे हैं सर ए, ठीक है, सारिका ए के साथ, तन्मय ए के साथ, ज्ञानेंद्र कह रहे हैं सर ए होना चाहिए, तो ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। फिर ओडोमीटर क्या करता है? ओडोमीटर दोस्तों डिस्टेंस मेजर करता है। क्या करता है दोस्तों? डिस्टेंस मेजर करता है, बहुत बढ़िया। मैनोमीटर क्या करता है दोस्तों? ये लिक्विड प्रेशर मेजर करता है। क्या दोस्तों? लिक्विड प्रेशर मेजर करता है, ठीक है। बैरोमीटर क्या करता है दोस्तों? ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर, क्या दोस्तों? एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजर करता है, ये भी याद रखिएगा, ये आपसे सवाल पूछा जाता है, ठीक है दोस्तों। एक स्पीडोमीटर होता है, स्पीडोमीटर क्या करता है यहाँ पे दोस्तों? स्पीड को मेजर करता है। किसको दोस्तों? स्पीड को मेजर करता है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चलें आगे की तरफ। Very good Aman, Madhusmita, very good. अगला क्वेश्चन दोस्तों, वेरी गुड विश्वजीत। अगला सवाल आपके लिए, लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं, जितने भी मित्र मेरे यहां पर दोस्तों तैयारी कर रहे हैं एसएससी की, रेलवे की, बैंकिंग की, तो दोस्तों आपके लिए बहुत बड़ा मौका, क्योंकि testbook supercoaching आपके लिए लेकर आए यहाँ पर ऑफर, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर आपको टॉप इंस्टीट्यूट के फैकल्टी पढ़ा रहे हैं यहाँ पे testbook supercoaching पे, जहाँ पर आप देख सकते हैं परचम क्लासेस से हैं फैकल्टी दोस्तों, पैरामाउंट से हैं, परचम क्लासेस से, इंडिया स्टडी से, साथ में दोस्तों तीन हज़ार मॉक टेस्ट आपको दिए जा रहे हैं दोस्तों प्रैक्टिस के लिए, और दोस्तों दो सौ से भी ज़्यादा स्टडी नोट्स आपके रिवीजन के लिए, और आपके हर एक डाउट को क्लियर किया जाएगा यहाँ पे दोस्तों थ्रू डेली लाइफ क्लासेस के, जहाँ पर आपको गाइड किया जाएगा और आपको दोस्तों क्या किया जाएगा यहाँ पे दोस्तों हर एक डाउट आपके क्लियर होंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर अभी चल रहा है ऑफर, और मैक्सिमम डिस्काउंट लेने के लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, COUPON Code यूज कर सकते हैं, जो कि मेरा COUPON Code है Gaurav, G A U R A V M, Gaurav M. जैसे ही आप यूज़ करोगे दोस्तों आपको यहाँ पे मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और आप यहाँ पर अपनी तैयारी भी कर पाओगे, ठीक है। एसएससी, रेलवे, बैंकिंग दोस्तों एक साथ आपको सारा का सारा कोर्स आपको यहाँ पर दिया जा रहा है इस ऑफर में, ठीक है। अगला दोस्तों यहाँ पर आपके लिए सवाल ये रहा दोस्तों, which of the following Vedas talks about medicine, निम्नलिखित में से कौन से वेद में औषधि विज्ञान का उल्लेख है? क्या ऋग्वेद में है, अथर्ववेद में है, यजुर्वेद में है या सामवेद में है? जल्दी से बताइए दोस्तों।
फटाफट से सभी लोग बताएंगे। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पर आ रहा है बी ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे बी करेक्ट होगा या फिर नहीं होगा दोस्तों? तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, जितने लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन होगा यहाँ पे, ठीक है। दोस्तों अगर हम बात करें अथर्ववेद दोस्तों 20 चैप्टर में बटा हुआ है। कितने दोस्तों, 20 चैप्टर में बटा हुआ है। इसमें दोस्तों कितने प्रार्थनाएं हैं दोस्तों, तो याद रखिएगा 730 प्रार्थनाएं। कितने दोस्तों, 730 प्रार्थनाएं हैं और 6000, 6000 क्या है दोस्तों यहाँ पर छंद है। क्या दोस्तों, 6000 यहाँ पे आपको छंद मिलेंगे, मतलब इंग्लिश में हम कहते हैं वर्सेस। किसमें दोस्तों, अथर्ववेद में। अथर्ववेद यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब कई बार ऋग्वेद में पूछ लिया जाता है, ऋग्वेद में दोस्तों कितने मंडल हैं, 10 मंडल हैं। कितने दोस्तों, 10 मंडल हैं। 1000 कितने दोस्तों, 1028 जो है हाइम है। हाइम मतलब प्रार्थना या फिर भजन। और दोस्तों 10,600 दोस्तों इसमें क्या है, छंद हैं। कितने दोस्तों, 10,600 छंद हैं। ये भी आपको याद रखना है, पूछ लिया जाता है, ठीक है। वेरी गुड प्रीतम, तन्मय, ठीक है। आ, सलोनी आईबी की क्लासेस आपकी 9 से 10 होंगी, ठीक है, 9 से 10, तो आप मेरे साथ 9 से 10 पे जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए दोस्तों ये रहा दोस्तों, who built Red Fort in Delhi? Lal Qila किसने बनवाया था? हुमायूं ने, अकबर ने, शाहजहां ने और औरंगजेब ने। किसने बनवाया था दोस्तों लाल किला? फटाफट से बताना है। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए शाहजहां, ओके ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर शाहजहां शाहजहां, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा शाहजहां। कब बनवाया था दोस्तों? 1639 के समय में बनवाया गया था। शाहजहां का दोस्तों बचपन का नाम क्या था? खुर्रम। क्या था दोस्तों? खुर्रम था, ठीक है। इन्होंने दोस्तों बहुत सारे मॉन्यूमेंट बनवाए, जैसे कि ताजमहल बनवाया। क्या दोस्तों? ताजमहल बनवाया, ठीक है। किसके लिए बनवाया था? अपनी वाइफ के लिए बनवाया था। किसके लिए? मुमताज महल के लिए। किसके लिए दोस्तों? मुमताज महल के लिए। और मुमताज महल का दोस्तों असली रियल नेम क्या था दोस्तों? अर्जुमंद बानो बेगम। क्या था दोस्तों? अर्जुमंद बानो बेगम इनका दोस्तों रियल नेम था, ये भी आपको याद रखना है। अब देखिए दोस्तों और क्या बनवाया? रेड फोर्ट बनवाया, ठीक है। मयूर सिंहासन जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं पिकॉक थ्रोन, क्या दोस्तों? पिकॉक थ्रोन बनवाया, ठीक है। मोती मस्जिद, क्या दोस्तों? मोती मस्जिद, ठीक है। जामा मस्जिद, क्या दोस्तों? जामा मस्जिद इन्होंने बनवाया। ये सवाल आपसे पूछ लिया जाता है। अच्छा दोस्तों यहाँ पे जो ताजमहल है उसके आर्किटेक्चर कौन थे, सभी लोग बताएंगे कमेंट करके, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। चलिए फटाफट से बताइए। और दोस्तों मुगल एम्परर को हम लोग क्रोनोलॉजिकल में याद करने के लिए क्या ट्रिक याद की थी? भाजसा, ठीक है, भाजसा हमने ये ट्रिक याद की थी दोस्तों, इससे आप याद कर सकते हो। बाबर, क्या दोस्तों? बाबर, हुमायूं, क्या दोस्तों? हुमायूं, ठीक है, अकबर, क्या दोस्तों? अकबर, जहांगीर, क्या दोस्तों? जहांगीर, शाहजहां, क्या दोस्तों? शाहजहां और औरंगजेब, क्या दोस्तों? औरंगजेब, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलें आगे।
चलिए सभी का यहाँ पर आ, हाँ बिल्कुल यहाँ पर प्रीतम ने करेक्ट आंसर दिया है, उस्ताद अहमद लाहौरी। अंगद ने भी करेक्ट आंसर दिया है, ज्ञानेंद्र ने भी करेक्ट आंसर दिया है। उस्ताद अहमद लाहौरी मैं यहाँ पे लिख देता हूं दोस्तों, उस्ताद अहमद लाहौरी। ठीक है, चले आगे की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, which of the following is the edible part of the cauliflower. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा फूल गोभी का खाद्य हिस्सा है? इन्फ्लोरेंस, फ्लावर, स्टेम या फिर कॉटिलिडॉन। दोस्तों आप जो गोभी का हिस्सा खाते हो वो कौन सा पार्ट है, वो सीधा पूछा गया है यहाँ पर। बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, ओके ठीक है, सभी लोग फटाफट से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर। कुछ लोग बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं तो मैं आपको बता दूं दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन। दोस्तों यहाँ पर पुष्पवृंत जो होता है दोस्तों उसको हम लोग यहाँ पर खाते हैं कॉलीफ्लावर के पार्ट को, ठीक है, याद रखिएगा ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल, which is the only state in India to have a uniform civil code. दोस्तों भारत का एकमात्र राज्य कौन सा है जिसमें समान नागरिक संहिता लागू है? क्या वो जम्मू एंड कश्मीर है, गोवा है, अरुणाचल प्रदेश है या फिर महाराष्ट्र है? गोवा कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों गोवा गोवा गोवा, तो दोस्तों जितने लोग गोवा कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। गोवा की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, इसकी कैपिटल क्या है? पणाजी है। क्या दोस्तों? पणाजी है, ठीक है। कौन से नदी के किनारे है दोस्तों? मांडोवी नदी के किनारे है, मांडोवी नदी के किनारे, ठीक है दोस्तों। मांडोवी नदी पर एक जलप्रपात है जिसका नाम है दोस्तों दूध सागर। क्या दोस्तों? दूध सागर जलप्रपात, ये भी आपको याद रखेगा। गोवा में दोस्तों फुगड़ी, फुगड़ी जो है दोस्तों यहाँ पर बहुत फेमस डांस परफॉर्मेंस होती है, ठीक है। गोवा में दोस्तों आपको सलीम अली बर्ड सेंचुरी मिलेगा। क्या मिलेगा? सलीम अली बर्ड सेंचुरी। क्या दोस्तों? सलीम अली बर्ड सेंचुरी, ये भी आपको याद रखना है। अच्छा दोस्तों अगर हम गोवा की बात करें, कौन से संशोधन के तहत दोस्तों इसको इंडिया का पार्ट बनाया गया था, यूनियन ऑफ इंडिया बनाया गया था? जल्दी से बताइए, छत्तीसवें संशोधन या फिर छप्पनवें संशोधन, किसके तहत बनवाया गया था? वेरी गुड, यहाँ पे Laxman, Aman, very good rocker, ठीक है, प्रीतम, अमन, ठीक है। चलिए तन्मय बहुत बढ़िया, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे दोस्तों, बहुत बढ़िया, छप्पनवा यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए दोस्तों सवाल यहाँ पर उठता है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड आखिर कौन से अनुच्छेद में है? तो यूनिफॉर्म सिविल कोड दोस्तों आर्टिकल 44 में है। देखिए दोस्तों आर्टिकल 44 किसके अंतर्गत आता है? डीपीएसपी के अंतर्गत आता है, directive principle of state policy, ठीक है, जिसको हम कहते हैं राज्य के नीति निर्देश, ठीक है। कौन से दोस्तों देश से लिया गया है ये? आयरलैंड से लिया गया है। कौन से दोस्तों? आयरलैंड से लिया गया है। डीपीएसपी कौन से भाग में दोस्तों? तो भाग 4 में है। कौन से अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद दोस्तों 36 से इक्यावन में है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। चले आगे, वेरी गुड, यहाँ पे रेहान, तन्मय, कमलेश, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन में बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए रहा दोस्तों, Panipat is also known as, Panipat को डैश के रूप में जाना जाता है, city of weavers, city of viewers, city of volunteer या सिटी ऑफ वुल। जल्दी से बताइए दोस्तों, पानीपत को किस निकनेम से जाना जाता है, फटाफट से बताएंगे। यहां पर कह रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए कह रहे हैं रॉकर्स, ओके। प्रिंस एलेक्स कह रहे सर यहां पर मैं कुछ नंबरों से रह गया था, कोई बात नहीं प्रिंस, ठीक है, अगर आप रह गए थे इस बार अच्छे से तैयारी करिए, ठीक है, और इसी बार सिलेक्शन ले लीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पिछले चीज़ों को याद करके कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर आपको उस हार से कुछ सीख कर आगे बढ़ जाना है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा दोस्तों option number one, city weavers कहा जाता है, बुनकरों के शहर कहा जाता है। पानीपत में दोस्तों आपको पता है तीन युद्ध हुए थे, ठीक है। पहला पानीपत का युद्ध कब हुआ था दोस्तों? 1526 में हुआ था। कब हुआ था? 1526 में। किसके किसके बीच में हुआ था दोस्तों? बाबर और किसके बीच में हुआ था? इब्राहिम लोधी के बीच में। किसके दोस्तों? इब्राहिम लोधी के बीच में हुआ था। सेकंड पानीपत दोस्तों आपको पता है कब हुआ था? 1556 में, ठीक है। किसके किसके बीच हुआ था? अकबर और हेमू के बीच में। किसके दोस्तों? अकबर और हेमू के बीच में हुआ था। तीसरा दोस्तों अगर हम बात करें कब हुआ था? 1761 में हुआ था और किसके बीच में हुआ था? अफगान और मराठों के बीच में। किसके दोस्तों? अफगान और मराठों के बीच में हुआ था, ये भी याद रखना है, ठीक है। तीन हुए थे युद्ध पानीपत के। पानीपत कहाँ पे दोस्तों? हरियाणा में है क्या? जल्दी से बताइए फटाफट से, यस और नो। अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नो है तो फिर आप बताएंगे कहाँ पर है। चलिए दोस्तों यहाँ पर अभी हम 92 लोग लाइव हैं, लेकिन लाइक सिर्फ 44, ऐसा क्यों? फटाफट इसको भी 100 की तरफ लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा, Who gave the famous slogan जय जवान जय किसान? पर प्रसिद्ध नारा दोस्तों जय जवान जय किसान किसने दिया है? जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया है, लाल बहादुर शास्त्री ने, इंदिरा गांधी ने या दोस्तों मोरारजी देसाई ने दिया है? जल्दी से बताइए दोस्तों किसने दिया है। यहां पर कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री, ओके। तो दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अच्छा दोस्तों एक बात बताइए, 1928 में जब साइमन कमीशन के आने पर दोस्तों विद्रोह किया जा रहा था, स्ट्राइक किया जा रहा था, तब वहां पर दोस्तों किसकी मृत्यु हुई थी? सभी लोग बताएंगे दोस्तों। लाठी चार्ज में दोस्तों उनकी मृत्यु हुई थी, फटाफट से बताना है, जल्दी से बताइए दोस्तों। हाँ जी, यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर जिन्होंने यहाँ पे लाल बहादुर शास्त्री दिया उनका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अंगद कह रहे सर लाला लाजपत राय जी की, रॉकर्स कह रहे सर लाला लाजपत राय जी की, बिल्कुल सही दोस्तों। यहाँ पे लाला लाजपत राय जी की दोस्तों मृत्यु हो गई थी, याद रखेंगे, ठीक है, ये आपसे पूछा जाता है। अब देखिए लाला लाजपत राय जी को दोस्तों किस निक नेम से जानते थे? केसरी, केसरी के नाम से जानते थे, पंजाब केसरी, पंजाब केसरी के नाम से जाने जाते थे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, which musical instrument Ustad Bismillah Khan use to play? Ustad Bismillah Khan निम्नलिखित में से किस यहाँ पे संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित थे? फ्लूट, तबला, सहनाई और सरोड। किससे थे दोस्तों?
सहनाई कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर सहनाई सहनाई, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहाँ पे सहनाई हो जाएगा। अच्छा दोस्तों, फ्लूट से कौन है दोस्तों? हरिप्रसाद चौरसिया जी दोस्तों, हरिप्रसाद चौरसिया जी, ठीक है, ये भी पूछा जाता है आपसे, ठीक है, बहुत फेमस है ये भी दोस्तों। तबला से जाकिर हुसैन, वाह ताज आप ऐड तो देखा ही होगा आपने, ठीक है, वाह ताज का, उसमें दोस्तों घुंघराले बाल वाले जो हैं वो जाकिर हुसैन है, ठीक है। सरोड की अगर हम बात करें दोस्तों, अमजद अली खान है क्या दोस्तों? जल्दी से बताइए, अमजद अली खान है क्या? ठीक है, ये भी आपसे पूछा जाता है। चलें आगे। वेरी गुड प्रियंका, मुकेश, रेहान, कमल, तन्मय, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन के लिए बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, the saliva in human body contains which enzyme? मनुष्य की लार में कौन सा दोस्तों एंजाइम पाया जाता है? पेप्सिन, सलाइवरी अमाइलेज, रेनिन और ट्रिप्सिन। जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सा पाया जाता है। रॉकर कह रहे सर बी ऑप्शन होना का, मधुस्मिता बी के साथ, रेहान डी के साथ जा रहे हैं, मोनसा कह रहे सर ट्रिप्सिन होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा option number B, salivary amylase होता है दोस्तों, जो कहाँ पे माउथ में पाया जाता है, ठीक है। माउथ की अगर मैं बात करूं दोस्तों, माउथ से ही पाचन का दोस्तों शुरुआत हो जाती है। माउथ में पाचन किसका होता है दोस्तों? कार्बोहाइड्रेट का होता है। किसका दोस्तों? कार्बोहाइड्रेट का पाचन स्टार्ट हो जाता है। सलाइवरी दोस्तों आपको पता है माउथ में होता है दोस्तों, ठीक है। सलाइवरी दोस्तों यहाँ पर क्या रिलीज करता है? एंजाइम रिलीज करता है, जिसको हम लोग सलाइवरी अमाइलेज कहते हैं या फिर हम टाइलिन कहते हैं। क्या दोस्तों? टाइलिन, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब सवाल उठता है सर पेप्सिन, रेनिन और ट्रिप्सिन ये एंजाइम कहाँ पे पाए जाते हैं दोस्तों? तो ये पाए जाते हैं स्टोमक में। कहाँ पे दोस्तों? स्टोमक में। स्टोमक में दोस्तों क्या डाइजेस्ट होता है? प्रोटीन। क्या होता है दोस्तों? प्रोटीन, ठीक है। प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए दोस्तों यहाँ पर कुछ एंजाइम्स हैं, जैसे कि पेप्सिन है, ठीक है, पेप्सिन, रेनिन, ठीक है, रेनिन और ट्रिप्सिन, ठीक है। अगर हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे पेप्सिन जो है ना, इसको एक एक्टिवेट कौन करता है? तो पेट में मौजूद होता है दोस्तों एक एसिड जिसको हम कहते हैं H C L. H C L का दोस्तों पीएच वैल्यू होता है 1.5 से लेकर 1.8 हमारे स्टोमक के अंदर, ठीक है। तो ये दोस्तों पेप्सिन को एक्टिव करता है, ये याद रखिएगा। अब एक सवाल उठता है दोस्तों, फैट डाइजेशन कहाँ पर होता है? फैट का डाइजेशन दोस्तों होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। कहाँ पर दोस्तों? छोटी आंत जो है दोस्तों उसमें इसका दोस्तों पूरी तरीके से डाइजेशन होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन की दोस्तों अगर हम बात करें लेंथ कितनी है? 7.5 मीटर, बहुत लंबी होती है दोस्तों। नाम स्मॉल है क्योंकि इसकी रेडियस स्मॉल होती है, डायमीटर कम होता है as compare to large intestine से, ठीक है। चलें आगे। Very good Himanshu, Madhusmita, Tanmay, rocker. अगले क्वेश्चन पढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए रहा, what does P in M N P stands for? दोस्तों एम एन पी में पी का अर्थ क्या है? प्रोग्राम, पैरामीटर, पोर्टेबिलिटी या फिर पैसेज? जल्दी से बताइए दोस्तों एम एन पी में पी का क्या अर्थ है, सभी को बताना है। चलिए आंसर करेंगे दोस्तों फटाफट से। यहां पर आ रहा है सर होना चाहिए सी ऑप्शन, ठीक है।
तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर सी सी सी, उनका करेक्ट आंसर होगा। एमएनपी का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी। क्या दोस्तों? पोर्टेबिलिटी। अब यहाँ पर दोस्तों पी से क्या आ रहा है? पी से पोर्टेबिलिटी आ रहा है, तो पोर्टेबिलिटी करेक्ट आंसर होगा। ऐसे दोस्तों बहुत सारे आपसे फुल फॉर्म पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि आरटीजीएस का, ठीक है, आरटीजीएस का क्या फुल फॉर्म होता है दोस्तों? रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। क्या दोस्तों? ग्रॉस सेटलमेंट होता है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। एनईएफटी का क्या होता है दोस्तों? एनईएफटी का ये होता है दोस्तों, जल्दी से बताइए एनईएफटी का क्या होता है यहाँ पर? नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर होता है या नहीं होता है? ठीक है कमलेश बहुत बढ़िया, लक्ष्मण वेरी गुड, रेहान बहुत बढ़िया, रॉकर, तन्मय बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन में बढ़े। यस यस यस, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, how many heart chambers are there in a fish. दोस्तों मछली में कितने हृदय कक्ष होते हैं? क्या दो चैम्बर होते हैं, तीन चैम्बर होते हैं, चार चैम्बर या फिर पांच चैम्बर? कितने चैम्बर होते हैं दोस्तों जल्दी से बताइए। मछलियों में दो कह रहे हैं कुछ लोग, यहाँ पर तीन कह रहे हैं दोस्तों, बाकी लोग क्या कहते हैं? ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर दो कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number one correct answer होगा। ठीक है, जो एवीज होते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पे कितने फिश में होते हैं दो चैम्बर। अगर आपसे पूछा जाएगा रेप्टाइल्स में, रेप्टाइल्स में कितने होते हैं दोस्तों? रेप्टाइल्स में होते हैं थ्री चैम्बर। कितने होते हैं दोस्तों? थ्री चैम्बर होते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें एक एक्सेप्शन है। एक एक्सेप्शन क्या है दोस्तों? क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल दोस्तों रेप्टाइल है। क्या दोस्तों रेप्टाइल होता है, लेकिन दोस्तों उसके कितने हैं? फोर चैम्बर हैं। कितने दोस्तों? फोर चैम्बर हैं। मैमल्स की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, मैमल्स या फिर हम ह्यूमन की बात करें, ह्यूमन में दोस्तों फोर चैम्बर होता है। कितना दोस्तों? फोर चैम्बर होता है। अब दोस्तों बर्ड में, बर्ड में कितने होते हैं दोस्तों? बर्ड में भी दोस्तों आपको मिलेगा फोर चैम्बर्स। कितने दोस्तों? Four chambers. सभी को बताना है दोस्तों, आपको पता है सबसे बड़ा दिलवाला जिसके ज्यादा चैम्बर हो, नहीं हंसी मजाक की बात है, लेकिन बताएंगे दोस्तों कॉकरोच। कॉकरोच के पास दोस्तों बहुत ज्यादा चैम्बर होते हैं। कितने चैम्बर होते हैं सभी लोग फटाफट से कमेंट करके बताएंगे। Very good rocker, okay very good, यहां पर सैड बॉय, तन्मय, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा तेरह। कितने दोस्तों? तेरह चैम्बर होते हैं। कितने दोस्तों? तेरह चैम्बर, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले सवाल पे। अच्छा दोस्तों, अगर हम हार्ट की बात कर रहे हैं, हार्ट दोस्तों कौन से मसल से बनता है? कार्डियक मसल से। किससे दोस्तों? कार्डियक मसल से बनता है, ठीक है। इसलिए दोस्तों हृदय के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं? कार्डियोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? कार्डियोलॉजी कहते हैं, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। अगर दोस्तों अगर हार्ट बीट पूछी जाए आपसे, हार्ट रेट पूछा जाए तो 72 दोस्तों होता है पर मिनट में, ठीक है, पर मिनट में बहत्तर होता है नॉर्मली, ठीक है। देखिए दोस्तों एक ब्रीदिंग रेट अलग होती है, ब्रीदिंग रेट अलग होती है, हार्ट रेट अलग होती है। बहुत से लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। ब्रीदिंग रेट दोस्तों आपको जो नॉर्मल पर्सन की होती है वो पंद्रह से अठारह दोस्तों यहाँ पर मिलती है पर मिनट में, ठीक है। और दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे हार्ट रेट जो होती है वो बहत्तर होती है, ये याद रखना है। दोस्तों हार्ट के ऊपर एक लेयर होती है जिसको हम कहते हैं पैराकार्डियम। क्या दोस्तों? पैराकार्डियम कहते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न में बढ़ेंगे। अगला प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा।
Who is the governor of Assam? दोस्तों असम के गवर्नर दोस्तों आ, बताना है जगदीश मुखी, सर्बानंद सोनोवाल, नजमा हेपतुल्ला या फिर दोस्तों तथागत रॉय। ठीक है, यहाँ पर ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है, ए ए ए, तो दोस्तों जितने लोग ए कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, जगदीश मुखी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अब असम की मैं बात करता हूँ दोस्तों, असम की कैपिटल क्या है दोस्तों? दिसपुर है। क्या दोस्तों? दिसपुर है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों एक त्योहार है जो कि दोस्तों एक नृत्य भी है जिसको हम कहते हैं बिहू। क्या दोस्तों बिहू जो है ना ये फेस्टिवल भी है और ये दोस्तों डांस भी है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। दोस्तों आपको असम में ही मजूली आइलैंड मिलेगा। क्या दोस्तों? मजूली आइलैंड मिलेगा। और दोस्तों मजूली आइलैंड कौन से नदी पर है? ब्रह्मपुत्र रिवर पे। किस पे दोस्तों? ब्रह्मपुत्र रिवर पर है। दोस्तों असम की जो हाई दोस्तों हाई कोर्ट है वो कहाँ पर है? गुवाहाटी में है। और गुवाहाटी में दोस्तों अदर स्टेट का भी दोस्तों जुरिडिक्शन आता है, जैसे अरुणाचल प्रदेश का, नागालैंड का, मणिपुर का, वो सबका दोस्तों किसमें आता है? गुवाहाटी में ही आता है। दोस्तों अगर मैं असम की बात करूं, यहाँ पे दोस्तों आपको कुछ नेशनल पार्क देखने को मिलेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कि जैसे कि काजीरंगा नेशनल पार्क, ठीक है, और कौन सा दोस्तों? राजीव गांधी। कौन सा दोस्तों? राजीव गांधी, जिसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? औरंग नेशनल पार्क भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? औरंग नेशनल पार्क। और कौन सा दोस्तों आपको मिलेगा? मानस नेशनल पार्क मिलेगा, मानस नेशनल पार्क। और कौन सा? नामेरी। क्या दोस्तों? नामेरी मिलेगा। और कौन सा दोस्तों? एक दो तीन चार, रायमोना। क्या दोस्तों? रायमोना नेशनल पार्क भी आपको यहीं पे देखने को मिलता है। चले आगे, बहुत बढ़िया, यहाँ पे रॉकर, संदीप, रेहान, लक्ष्मण, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा। Newton second law of motion gives us the magnitude of. दोस्तों न्यूटन के गति का दूसरा नियम हमें डैश का परिणाम देता है, सॉरी परिमाण देता है, एक्सेलरेशन, फोर्स, डिस्प्लेसमेंट और मोमेंटम। जल्दी से बताइए दोस्तों किसका परिमाण देता है। यस सदाब, आपको भी गुड इवनिंग। फटाफट से सभी के साथ जुड़ जाएंगे और आंसर करेंगे। दोस्तों यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन नहीं होगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए कई लोग मोमेंटम जा रहे हैं, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा फोर्स। दोस्तों सेकंड लॉ को हम लोग rate of sorry second law को हम लोग लॉ ऑफ मोमेंटम कहते हैं, ठीक है, लॉ ऑफ मोमेंटम कहते हैं। मोमेंटम क्या कहता है? The rate of change of moment. दोस्तों यहाँ पर जो होता है फोर्स के डायरेक्टली दोस्तों प्रोपोर्शनल होता है। फोर्स क्या होता है दोस्तों? मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है। फोर्स की यूनिट क्या होती है दोस्तों? न्यूटन होती है। क्या दोस्तों? न्यूटन होती है, या फिर इसी को मैं लिख सकता हूँ केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर भी लिख सकते हैं, ठीक है। एक्सेलरेशन की यूनिट क्या होती है दोस्तों? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है, और एक्सेलरेशन इज इक्वल टू होता है वेलोसिटी अपॉन टाइम, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है दोस्तों? डिस्प्लेसमेंट शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है इनिशियल और फाइनल डिस्टेंस में या फाइनल पॉइंट पे, ठीक है। मोमेंटम क्या होता है दोस्तों? मास इंटू वेलोसिटी होता है, पी से शो किया जाता है। इसकी दोस्तों हम यूनिट लिख सकते हैं केजी मीटर पर सेकेंड, ठीक है।
चले आगे, बहुत बढ़िया। यहाँ पे आ, कुशवाहा, विपिन, आलोक, बहुत बढ़िया। ठीक है, अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Which hormone is responsible for release of pancreatic juice to digest the food? दोस्तों भोजन को पचाने के लिए यहाँ पे यहाँ पे अग्नाशयी रस के स्राव के लिए कौन सा हार्मोन उत्तरदायी होता है? क्या वो गैस्ट्रिन होता है, सिक्रेटिन होता है, या फिर एंटर एंट्रोकेनिन होता है, या फिर all of the above? Sandeep कह रहे सर ऑल होना चाहिए, रेहान कह रहे सर ऑल होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे जितने लोग ऑल कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर होगा सिक्रेटिन, क्योंकि दोस्तों ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों पैंक्रियाटिक जूस पैंक्रियाज में कहाँ पे दोस्तों, पैंक्रियाज में ही प्रोड्यूस होता है ना दोस्तों, पैंक्रियाज में, ठीक है। पैंक्रियाज में ही दोस्तों आपको मैं बता दूं यहाँ पर एक बीटा सेल होता है। बीटा सेल क्या प्रोड्यूस करता है? इंसुलिन, ठीक है। इंसुलिन की खोज किसने की थी दोस्तों? बैंटिंग ने की थी। किसने दोस्तों? बैंटिंग ने की थी, ये भी याद रखिएगा। पैंक्रियाज दोस्तों किस तरह का ग्रंथि का काम करता है? एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन, मतलब डक्टफुल और डक्टलेस दोनों के जैसा काम करता है, ठीक है। चलें आगे, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। वेरी गुड, यहाँ पे सदाब, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे, अगला सवाल, लेकिन उससे पहले क्या करेंगे, फटाफट से शेयर और लाइक करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों ये रहा, Which of the following metal remains in liquid form at room temperature? निम्न में से कौन सा धातु कमरे के तापमान पर तरल रूप पर तो रहता है? कैडमियम, मरकरी, जर्मेनियम और टिन। जल्दी से बताइए। बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग बी कह रहे हैं ना उनका करेक्ट आंसर होगा मरकरी। मरकरी को दोस्तों हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? एचजी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है दोस्तों। अगर हम बात करें मरकरी से एक बीमारी भी होती है जिसका नाम है मीनामाटा। क्या दोस्तों? मीनामाटा बीमारी भी होती है, ठीक है। मरकरी का ही यूज दोस्तों किया जाता है थर्मोमीटर में। किसमें दोस्तों? थर्मोमीटर में किया जाता है मरकरी का इस्तेमाल। देखिए दोस्तों ये एक्सेप्शन है, मरकरी एक दोस्तों मेटल है, राइट। मेटल कभी दोस्तों आपको लिक्विड फॉर्म में नहीं मिलेंगे, लेकिन दोस्तों ये एक एक्सेप्शन है। अच्छा दोस्तों एक बताइए, एक और एक्सेप्शन है जो कि दोस्तों क्या है, नॉन मेटल, और नॉन मेटल दोस्तों आपको लिक्विड फॉर्म में मिलता है, वो कौन सा है जल्दी से बताइए, वो एक्सेप्शन कौन सा है, ये भी पूछा जा सकता है। वेरी गुड रॉकर, मधुस्मिता, आयुष, संधि, ठीक है। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर ब्रोमीन ब्रोमीन, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी एक्सेप्शन है, ये नॉन मेटल है और दोस्तों ये लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, Begum Begum Akhtar is associated to which art form? यहां पर बेगम अख्तर किस कला से संबंधित है? Dance, painting, music, folk art. जल्दी से बताइए किससे संबंधित है। डी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों?
कुछ लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए म्यूजिक, उनका करेक्ट आंसर होगा म्यूजिक, ठीक है। क्लासिकल म्यूजिक दोस्तों ये सिंगर हैं, ठीक है, क्लासिकल, ये भी याद रखिएगा। अच्छा दोस्तों आपको पता है दोस्तों हमारे यहाँ म्यूजिक जो है दो पार्ट में बटी हुई है, कौन कौन सी दोस्तों? हिंदुस्तानी म्यूजिक, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, और एक होता है कर्नाटिक म्यूजिक, ठीक है। हिंदुस्तानी म्यूजिक दोस्तों आपको कहाँ पे मिलेगा? उत्तर भारत में, और कर्नाटिक म्यूजिक मिलेगा साउथ, ठीक है। हिंदुस्तानी म्यूजिक के जनक किसे कहते कहलाते हैं दोस्तों? तानसेन। और कर्नाटिक म्यूजिक के दोस्तों कौन कहलाते हैं? जल्दी से बताइए, पुरंदर दास। कौन दोस्तों? पुरंदर दास को दोस्तों कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलें आगे, बहुत बढ़िया रेहान, संदीप, तन्मय, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, यस रितिका आपको भी गुड इवनिंग। चलिए फटाफट से जुड़ जाइए सभी के साथ। Who was Akbar finance minister? दोस्तों अकबर के वित्त मंत्री कौन थे? बीरबल थे, राजा टोडरमल थे, तानसेन थे, या इनमें से कोई भी नहीं था? जल्दी से बताइए। बी कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे बी होगा या फिर नहीं होगा? तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर बी कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा राजा टोडरमल। राजा टोडरमल दोस्तों इन नौ, दोस्तों यहाँ पे नौ जितने भी नौ रत्न थे उनमें से एक रत्न ये भी थे। अब नौ रत्न मैंने आपको ट्रिक बताया था दोस्तों, सिर्फ आपको याद क्या करना है, बात बात पर एमडीएच, ये याद रखेंगे दोस्तों तो आपको नौ रत्न भूलेंगे नहीं। बी से क्या हो जाएगा दोस्तों, जल्दी जल्दी से ध्यान दे दीजिए, बीरबल, ए से अबुल फजल, ठीक है, टी से तानसेन, तानसेन और तानसेन यहाँ पे हैं दोस्तों, ठीक है, भगवंत दास, बी से भगवंत दास, क्या भगवंत दास, ए से अब्दुल रहीम खाने खाना, ठीक है, टी से कौन से हो जाएंगे टोडरमल, और यही तो दोस्तों पूछा गया था आपसे, एम से मानसिंह, कौन दोस्तों मानसिंह, ठीक है, डी से क्या हो जाएंगे मुल्ला दो प्याजा, ठीक है, और एस से हकीम हुकम, ठीक है दोस्तों। ये ट्रिक याद रखेंगे तो आपको दोस्तों नौ रत्न नहीं भूलेंगे, ठीक है। चलें आगे, वेरी गुड दिलीप, सदाब, रेहान। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, the tikka disease affect which of the following crops. दोस्तों आपने टिक्का रोग जो होता है निम्नलिखित में से, निम्नलिखित फसलों में से किस पर प्रभाव डालता है? मस्टर्ड पर, पैडी पर, ग्राउंडनट पर और वीट पर। किस पे प्रभाव डालता है दोस्तों यहाँ पर? जल्दी जल्दी से सभी लोग यहाँ पर बताएंगे करेक्ट आंसर। यहाँ पर कह रहे सर ग्राउंडनट होगा, ओके, तो कुछ लोग पैडी भी कह रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जितने लोग यहाँ पर पैडी कह रहे हैं उनका गलत आंसर होगा, करेक्ट आंसर होगा ग्राउंडनट, मूंगफली पर। दोस्तों अपने भारत में ग्राउंडनट सबसे ज्यादा कहाँ पर होती है? ये होती है दोस्तों गुजरात में। कहाँ पर दोस्तों? गुजरात में होती है, ये भी याद रखिएगा। इसमें दोस्तों आपको टिक्का जो डिसीज होती है वो देखने को मिलता है, ठीक है। वीट कहाँ पर होता है दोस्तों भारत में सबसे ज्यादा? पंजाब में। कहाँ पर दोस्तों? पंजाब में देखने को मिलता है, ठीक है। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, which one of the following is commonly known as washing soda. निम्नलिखित में से दोस्तों किसे आमतौर पर वॉशिंग सोडा के नाम से भी जाना जाता है? Calcium carbonate, calcium acetate, magnesium sulphate या सोडियम कार्बोनेट। जल्दी से बताइए दोस्तों किसको कहते हैं।
निक्की कह रहे सर डी होना चाहिए, ओके। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर डी कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट होगा, बहुत बढ़िया। दोस्तों यहाँ पे सोडियम कार्बोनेट, इसका फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? N A two C O three, sodium carbonate. Calcium carbonate दोस्तों होता है सी ए सी ओ थ्री, और ये किसका फॉर्मूला है दोस्तों? लाइम स्टोन का। किसका दोस्तों? लाइम स्टोन का होता है। एक होता है दोस्तों बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा को दोस्तों हम लोग क्या कहते हैं? सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या कहते हैं दोस्तों? सोडियम बाइकार्बोनेट। ये भी आपसे पूछा जाता है। इसका दोस्तों केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? एन ए एच, क्या दोस्तों? N A H C O three, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट। अगले क्वेश्चन बढ़े, बहुत बढ़िया। यहाँ पे वीर, संदीप, कुशवाहा, अंजलि, रेहान, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, water which is suitable for drinking is called dash water. दोस्तों पीने के लिए उपयुक्त पानी को जल डैश जल कहा जाता है। हाइजीनिक, स्पार्कलिंग, पोर्टेबल और सैनिटरी। कौन सा दोस्तों जल कहा जाता है इसे? तन्मय कह रहे सर सी होना चाहिए, लक्ष्मण जी कह रहे हैं सर यहाँ पे सी होना चाहिए। तो दोस्तों जितने लोग सी कह रहे हैं, अम्मू, संदीप, शिवा, मधुस्मिता, अंजलि, ए, अंजलि ए नहीं होगा, यहाँ पर होगा पोर्टेबल। क्या दोस्तों? पेयजल, पेयजल कहा जाता है, ठीक है। मैंने आपको बताया था दोस्तों हैवी वाटर, हैवी वाटर क्या होता है दोस्तों? डी टू ओ होता है, ठीक है, डी टू ओ। और दोस्तों एक होता है हार्ड वाटर। हार्ड वाटर क्या होता है दोस्तों? जिसमें आपको मैग्नीशियम और कैल्शियम मिलते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे दोस्तों। दोस्तों what is the formula of lens? ध्यान से देखिएगा, lens, U is the object distance, V is the image distance and F is the focal length. दोस्तों लेंस का सूत्र क्या होगा? यू वस्तु की दूरी है, वी छवि दू, दूरी है और एफ लेंस की फोकल लंबाई है। One upon F is equal to one upon V minus U, one upon V is equal to one upon F minus U, one upon U is equal to one upon F minus V, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। विपिन कह रहे सर ए होगा, चिरंजीत कह रहे सर ए होना चाहिए, रेहान कह रहे हैं लेकिन बी होना चाहिए। तो दोस्तों क्या यहाँ पर ए होगा या फिर बी होगा? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। One upon F is equal to one upon V minus one upon U होता है। यही दोस्तों अगर मिरर कह देता ना तो मिरर में कुछ नहीं होता दोस्तों, सिंपली हम क्या करते इसमें दोस्तों माइनस की जगह प्लस लगा देते तो मिरर फॉर्मूला बन जाता, लेकिन लेंस फॉर्मूला पूछा था तो हम यहाँ पर माइनस लगाएंगे, ठीक है। वेरी गुड मोनिका, शिखा, संदीप। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा, Who is the primary lawyer of government of India in the Supreme Court? दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय में भारत सरकार के प्राथमिक वकील कौन होते हैं? Comptroller and auditor general of India, या फिर दोस्तों advocate general of state, attorney general of India, या chief election commissioner of India. C option कह रहे हैं अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के साथ जा रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों जितने अटॉर्नी जनरल कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों अटॉर्नी जनरल जो होते हैं वो दोस्तों चीफ लीगल एडवाइजर होते हैं। क्या दोस्तों?
चीफ लीगल एडवाइजर होते हैं, ठीक है। कौन से अनुच्छेद में मेंशन है दोस्तों? तो ये अनुच्छेद दोस्तों याद रखिएगा छिहत्तर में, किसमें दोस्तों? छिहत्तर में मेंशन होते हैं। कॉन्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल दोस्तों कौन से अनुच्छेद में होते हैं? अनुच्छेद 148 में होते हैं, ठीक है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर दोस्तों कौन से अनुच्छेद में होते हैं? 324 में, किसमें दोस्तों? 324 में। दोस्तों आप लोगों के लिए होमवर्क रहेगा, होमवर्क सभी लोग कमेंट करके बताएंगे दोस्तों कि भैया एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट कौन से अनुच्छेद में होते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ें, चलिए। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले दोस्तों फटाफट से क्या करेंगे, शेयर करेंगे और देख घुमा के मतलब लाइक करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए, what is the full form of LTE with respect to mobile communication? दोस्तों मोबाइल संचार के संदर्भ में एलटीई का पूर्ण रूप क्या है? Limited transmitted energy, long term evolution, least effective transportation या नन ऑफ द अबव. ठीक है रॉकर, वो होमवर्क है, आपने यहाँ पर ही आंसर कर दिया है, ठीक है, कोई बात नहीं, वो होमवर्क रहेगा। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए, ठीक है दोस्तों एलटीई का फुल फॉर्म हो जाएगा लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन। इसी को दोस्तों हम लोग फोर जी कहते हैं। हालांकि दोस्तों इंडिया में कभी फोर जी आई ही नहीं थी। दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, जनरेशन में बैंडविड्थ होता है, ठीक है। तो जो थ्री जी का हाई दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें, हाई बैंडविड्थ जो वैल्यू है उस पर दोस्तों हमारा वर्क करता था, उस पर हम एलटीई लगा के दोस्तों फोर जी का जो स्टार्टिंग पॉइंट है उसको हम टच कर लेते थे, इसलिए हम फोर जी कहते थे। वैसे फोर जी दोस्तों भारत में पूरी तरीके से आया नहीं था, उसमें एलटीई मेथड लगा के दोस्तों हम लोग फोर जी के स्टार्टिंग बैंडविड्थ को टच करते थे और उसको कहा जाता था फोर जी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, name the state tree of Maharashtra. Maharashtra के राजकीय वृक्ष का नाम बताइए। एप्पल ट्री है, मैंगो ट्री है, गुआवा ट्री है या फिर जैकफ्रूट ट्री है। कौन सा है दोस्तों महाराष्ट्र का यहाँ पर राजकीय पेड़? यहाँ पर दोस्तों फलों का राजा मैंगो, संजीव, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर होगा मैंगो ट्री। क्या दोस्तों मैंगो ट्री यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए दोस्तों महाराष्ट्र की बात करें, इसकी कैपिटल क्या है? मुंबई है। क्या दोस्तों मुंबई। इसको दोस्तों हम लोग किस निकनेम से जानते हैं? सिटी ऑफ सेवन आइलैंड के। क्या दोस्तों सिटी ऑफ सेवन आइलैंड के नाम से जानते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको आरबीआई का हेडक्वार्टर मिलेगा, ठीक है, और किसका मिलेगा दोस्तों? एसबीआई का भी हेडक्वार्टर मिलेगा। मुंबई को दोस्तों और क्या कहा जाता है? फाइनेंशियल कैपिटल भी कहा जाता है। क्या दोस्तों फाइनेंशियल कैपिटल भी हम इसको कहते हैं, ठीक है। फिल्म सिटी भी कहते हैं। क्या दोस्तों फिल्म सिटी भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। दोस्तों अगर हम महाराष्ट्र की बात करते हैं, महाराष्ट्र में आपको बहुत सारे राष्ट्रीय उद्यान मिलेंगे, जैसे कि संजय गांधी, क्या दोस्तों संजय गांधी नेशनल पार्क, ठीक है। संजय गांधी नेशनल पार्क को दोस्तों बोरीवली भी कहते हैं। क्या दोस्तों बोरीवली नेशनल पार्क भी कहा जाता है। चंदोली नेशनल पार्क मिलेगा, क्या दोस्तों चंदोली नेशनल पार्क। नवेगांव, क्या दोस्तों नवेगांव नेशनल पार्क मिलेगा, ठीक है। और कौन सा मिलेगा? गोगुमुरा, क्या दोस्तों सॉरी हाँ गोगुमुरा मिलेगा, गोगुमुरा मिलेगा या दोस्तों गुगामल, जल्दी से बताइए कौन सा मिलेगा, गोगुमुरा मिलेगा या फिर गुगामल मिलेगा? बहुत ज्यादा कंफ्यूजन, फटाफट से सभी लोग बताएंगे।
हाँ, गुगामल मिलेगा यहाँ पर बोल रहे हैं बिल्कुल सही, शिवा रॉकर। गोगू मीरा मिलेगा दोस्तों आपको पश्चिम बंगाल में, कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में। और गुगामल मिलेगा दोस्तों आपको महाराष्ट्र में, ये याद रखना है, ठीक है। चलें आगे, ठीक है, वेरी गुड सिंघम, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, state with maximum production of coffee in India, Bharat में कॉफी के दोस्तों अधिकतम उत्पादन वाला राज्य कौन सा है? क्या वो कर्नाटका है, केरला है, महाराष्ट्र है और तमिलनाडु है? कौन है दोस्तों? यहां पर कह रहे सर होना चाहिए कर्नाटका, तो दोस्तों जितने लोग कर्नाटका कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा देखिए, विश्व में अगर पूछेगा कि विश्व में सबसे ज्यादा कॉफी कहां पर उत्पादित होता है दोस्तों, ब्राजील में। कहां पर दोस्तों? ब्राजील में। और दोस्तों हमारे भारत में कहां पर होता है? कर्नाटका में होता है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों हर एक प्रकार के आपको क्या मिल जाएंगे, कॉफी मिल जाएंगे। चाहे आप रोबस्टा की बात कर लीजिए, चाहे अरेबिका, ये सब कॉफी के दोस्तों टाइप है, ठीक है। अरेबिका ये सब आपको कर्नाटका में मिल जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, the author of the book to kill a mockingbird died at the age of 89, she was. दोस्तों पुस्तक टू किल अ मॉकिंगबर्ड की लेखिका का 89 वर्ष की आयु में निधन हो गया, उनका नाम क्या था? Agatha Christie, Susan Sontag, Harper Lee या फिर जैने ऑस्टन? बंटी कह रहे सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे सी ऑप्शन होगा या फिर नहीं? तो दोस्तों हार्पर ली जितने लोग कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर सी। अच्छा, अगथा क्रिस्टी की दोस्तों कौन सी है यहाँ पे जल्दी से बताइए? क्रुक्ड है, ठीक है, क्रुक्ड इनकी एक फेमस किताब है, ये भी आपको याद रखना है। चलें आगे, ठीक है। आ, सुसान की कौन सी दोस्तों? ऑन फोटोग्राफी, क्या दोस्तों ऑन फोटोग्राफी। और यहाँ पे दोस्तों अगथा की है क्रुक्ड हाउस, क्या दोस्तों क्रुक्ड हाउस, ठीक है। हार्पर ली की कौन सी दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर है to kill a mockingbird. अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा, a dash split sunlight into seven colour. दोस्तों एक डैश सूर्य के प्रकाश को सात रंगों में विभाजित कर देता है या करता है, कॉनकेव, कॉन्वेक्स, प्रिज्म या फिर दोस्तों कॉनकेव मिरर। सी बंटी सी के साथ, चिरंजीत सी के साथ, आयुष कह रहे हैं सर प्रिज्म होना चाहिए। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर प्रिज्म कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों प्रिज्म यहाँ पे करेक्ट आंसर। देखिए दोस्तों जब बारिश होती है तो बूंद कुछ इस शेप में होती है, और जब बूंद इस शेप में होती है दोस्तों तो पिरामिड का काम कर रही होती है, ठीक है। सूरज इधर है, सूरज चाचू, ठीक है, चंदा मामा होते हैं तो सूरज चाचू होते हैं। जब भी इस पे लाइट जाएगी दोस्तों तो यहाँ पर क्या होगा, आपका रिफ्रैक्शन, डिस्पर्जन और ये सारे फिनोमिना होते हैं, ठीक है। तब जाके दोस्तों हमेशा अपोजिट साइड पे क्या बनता है, रेनबो बनता है। और दोस्तों उसका सीक्वेंस जो होता है कलर का विबग्योर होता है। विबग्योर क्या होता है दोस्तों, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ठीक है।
चलें आगे, बहुत बढ़िया संदीप, अंजलि। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों the Haryana government Indira Gandhi Mahila Shakti award is given to women to have contributed in the field of dash. Haryana सरकार द्वारा इंदिरा गांधी महिला शक्ति पुरस्कार महिलाओं को डैश के क्षेत्र में योगदान देने के लिए दिया जाता है। यहाँ rehabilitation of the women and the children, education, science and technology या स्पोर्ट्स। जल्दी से बताइए। साइंस कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों यहाँ पे जितने लोग साइंस कह रहे हैं उनका यहाँ पर गलत आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर दोस्तों जितने लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं, निक्की का करेक्ट आंसर है, सिंघम का करेक्ट आंसर है दोस्तों यहाँ पर होगा rehabilitation of women and children, महिलाओं और बच्चों के पुनर्वास के लिए दिया जाता है। और इसमें दोस्तों कैश प्राइस कितना दिया जाता है? इसमें कैश प्राइस दिया जाता है एक लाख पचास हजार का। कितना दोस्तों? एक लाख पचास हजार का दिया जाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे। देखिए दोस्तों हरियाणा से इस बार दोस्तों सवाल भी पूछा गया था, किसमें? ये एसएससी में पूछा गया था लूर डांस, तो हो सकता है आपके दोस्तों आईबी में भी देखने को मिल जाए। हरियाणा में दोस्तों आपको कौन सा नेशनल पार्क मिलेगा? कालेसर। कौन सा दोस्तों? कालेसर। और कौन सा मिलेगा दोस्तों? सुल्तानपुर। कौन सा? सुल्तानपुर, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों Nizam Sagar dam is located on which of the following river? Nizam Sagar बांध जो है वो निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? क्या वो मंजीरा पर है, मूसी पर है, भीमा पे है या फिर प्रणीता रिवर पर है? यस पूजा, आपको भी गुड इवनिंग। बंटी कह रहे सर बी होना चाहिए, रॉकर्स कह रहे सर मूसी नदी होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जितने लोग बी कह रहे हैं उनका गलत आंसर होगा, करेक्ट आंसर होगा मंजीरा रिवर, ठीक है। करेक्ट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा मंजीरा रिवर। मंजीरा रिवर दोस्तों ट्रिब्यूटरी है, किसकी ट्रिब्यूटरी है दोस्तों? गोदावरी नदी की। गोदावरी आपको पता है दोस्तों दक्षिण भारत की, साउथ की दोस्तों सबसे बड़ी नदी है, ठीक है, साउथ की लार्जेस्ट रिवर है, इसलिए दोस्तों इसको गंगा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दक्षिण भारत की गंगा भी कहते हैं, साउथ गंगा भी कहते हैं, या फिर इसी को वृद्ध गंगा भी कहा जाता है, मतलब बूढ़ी गंगा भी कहा जाता है। दोस्तों गोदावरी निकलती कहाँ से है? त्र्यंबकेश्वर से। कहाँ से दोस्तों? त्र्यंबकेश्वर। त्र्यंबकेश्वर दोस्तों एक ज्योतिर्लिंग है, राइट। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। अगर दोस्तों हम बात करें त्र्यंबकेश्वर, गोदावरी नदी के किनारे एक फेमस सिटी है दोस्तों जिसका नाम है नासिक। क्या दोस्तों? नासिक है, ये भी याद रखना है, ठीक है। चलें आगे। वेरी गुड तन्मय, रेहान। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, which among the following is correct regarding the monsoon winds in India. दोस्तों भारत में मानसून की हवाओं के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? दोस्तों India receive south west monsoon winds in the summer, India receives the north east monsoon winds in the summer, India receives the south east monsoon winds during the winter, और दोस्तों यहां पर नन ऑफ द अबव. जल्दी से बताइए दोस्तों करेक्ट आंसर क्या होगा।
फटाफट से बताएंगे। यहां पर कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, रेहान, मधुस्मिता, चिरंजीत कह रहे सर बी, पूजा ए के साथ, रितिका वन के साथ। तो दोस्तों यहाँ पर correct answer yes I can, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। India receive south west monsoon, मैंने आपको बताया था दोस्तों यह है दक्षिण भारत पेनिनसुलर रिवर है। यहाँ पे दोस्तों आपको क्या मिलेगा? अरेबियन सी, क्या दोस्तों अरेबियन सी मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे बे ऑफ बंगाल बॉब, ठीक है। नीचे क्या मिलेगा? इंडियन ओशियन। देखिए ये दोस्तों साउथ वेस्ट है, ये नॉर्थ ईस्ट है, ठीक है। यहाँ पर है वेस्टर्न घाट, यहाँ पे है दोस्तों ईस्टर्न घाट, मतलब पूर्वी घाटियाँ और पश्चिम घाटियाँ। दोस्तों यहाँ से मानसून बनना स्टार्ट होता है, केरल से एंट्री मारता है, ठीक है। और सबसे पहले दोस्तों कौन से रेंज से होके जाता है? ईस्टर्न घाट से, सॉरी वेस्टर्न घाट से होके जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? साउथ वेस्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलें आगे, चलिए बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन में बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, which of the following vitamin helps in clotting of blood. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन खून का थक्के जमाने में मदद करता है? क्या वो विटामिन ए है, विटामिन बी है, विटामिन डी है और विटामिन के है? कौन सा विटामिन है दोस्तों? ठीक है, यहाँ पर के के के, तो दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा के। बहुत बढ़िया बंटी, मोनिका, बहुत बढ़िया। यहाँ पे देखिए दोस्तों vitamin A, B, C, D, E और के, दोस्तों ये मेजर हमारे विटामिन है। हमने इनके लिए ट्रिक याद की थी दोस्तों, जिससे हमें केमिकल नेम याद हो जाए। केमिकल नेम के लिए हमने क्या ट्रिक याद किया था? रटा, हमने रटा था। क्या रटा? सीटीपी, रटा सीटीपी। क्या आपने रटा सीटीपी? तो रट लीजिए रटा सीटीपी। ए के नीचे दोस्तों आर आ रहा है, तो ए का नाम क्या हो जाएगा? रेटिनॉल हो जाएगा, ठीक है, केमिकल नेम रेटिनॉल हो जाएगा। बी के नीचे टी आ रहा है, तो टी से क्या हो जाएगा? थाइमिन हो जाएगा, ठीक है, विटामिन बी का नाम थाइमिन होता है। सी के नीचे ए आ रहा है तो एस्कॉर्बिक हो जाएगा, विटामिन सी का नाम एस्कॉर्बिक होता है। डी के नीचे सी आ रहा है तो कैल्सीफेरॉल हो जाएगा, ठीक है, कैल्सीफेरॉल, विटामिन डी का नाम कैल्सीफेरॉल। और दोस्तों कैल्सीफेरॉल ई के नीचे टी आ रहा है तो कैल्सीफेरॉल की बहन टोकोफेरॉल, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है, विटामिन ई का नाम है। और के के नीचे पी आ रहा है तो इसका मतलब है पॉलीक्विनिन, ठीक है, मतलब विटामिन के को पॉलीक्विनिन कहा जाता है। विटामिन बी और सी जो होते हैं दोस्तों ये वाटर सॉल्यूबल होते हैं। क्या होते हैं दोस्तों? वाटर सॉल्यूबल होते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। और बाकी जो विटामिन बचे हैं वो दोस्तों फैट सॉल्यूबल होते हैं, मतलब कीड़ा, कीड़ा मतलब विटामिन के, ई, डी, ए यही बचा है, और ये दोस्तों फैट में सॉल्यूबल होते हैं। और दोस्तों इसको किसने खोजा था? सी फंक ने खोजा था विटामिन को, ठीक है, ये भी पूछा जाता है। चलें आगे, वेरी गुड आयुष, सिंघम, तन्मय, विक्रम, ठीक है संदीप, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, यहां पर पूछा गया है which of the following is also called artificial silk. दोस्तों निम्नलिखित में से किसे कृत्रिम रेशम भी कहा जाता है? रेयॉन, नायलॉन, बैकेलाइट और आर्केलिक, सॉरी एक्रेलिक। जल्दी से बताएंगे यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा।
यहाँ पे कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर टू होना चाहिए। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर टू, उनका गलत आंसर हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? रेयॉन करेक्ट होगा, ए ऑप्शन करेक्ट होगा, रेयॉन करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलें आगे, बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। ठीक है, अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा, which is the heaviest planet in our solar system? सौर मंडल का दोस्तों सबसे भारी ग्रह कौन सा है? क्या वो यूरेनस है, नेपच्यून है, सैटर्न है या फिर जुपिटर है? जल्दी से बताइए दोस्तों सबसे भारी। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। ठीक है, बहुत बढ़िया दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर फोर फोर, उनका करेक्ट आंसर होगा। देखिए दोस्तों अगर हम जुपिटर की बात करें दोस्तों, ये गैस बॉल है, ठीक है, गैस बॉल है, ठीक है। जुपिटर दोस्तों लार्जेस्ट प्लेनेट है, क्या दोस्तों सबसे बड़ा प्लेनेट है। इसके दोस्तों अगर हम उपग्रह की बात करें तो 78, कितने दोस्तों 78 उपग्रह हैं, जिनमें से सबसे बड़ा दोस्तों कौन सा है? गैनीमेड। कौन सा दोस्तों? गैनीमेड दोस्तों सबसे बड़ा उपग्रह है किसका? जुपिटर का। ठीक है, सैटर्न की अगर बात करूं दोस्तों, सैटर्न के सबसे ज्यादा दोस्तों उपग्रह है बयासी, और इसका फेमस उपग्रह जो है वो है टाइटन। क्या दोस्तों टाइटन, ये आपको याद रखना है। ठीक है, चलें आगे की तरफ। चलिए बहुत बढ़िया, लक्ष्मण, गोविंद, अंजलि, तन्मय। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, in which of the following places is the Onge tribe found? दोस्तों ओंग जनजाति में निम्नलिखित में से किस स्थान पर पाए जाते हैं? क्या वो केरला में पाए जाते हैं, अंडमान आइलैंड में, लक्षद्वीप में या फिर दमन एंड दीव में? किस में पाए जाते हैं दोस्तों ओंग ट्राइब? यहाँ पे कह रहे हैं सर अंडमान होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? दोस्तों जितने लोग अंडमान अंडमान कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा अंडमान, यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अंडमान की दोस्तों कैपिटल क्या है अंडमान निकोबार की? पोर्ट ब्लेयर। क्या दोस्तों पोर्ट ब्लेयर है। ठीक है, यहीं पे दोस्तों सबसे ज्यादा एक्टिव वॉल्केनो जो भारत के दोस्तों अगर हम बात करें वो यहीं पे मिलेंगे। कहां पर दोस्तों? बैरन आइलैंड में। कहां पे दोस्तों? बैरन आइलैंड में मिलेंगे। ठीक है, अगर हम बात करें दोस्तों अंडमान और दोस्तों सॉरी यहाँ पे लिटिल अंडमान और दोस्तों निकोबार को कौन अलग करता है? टेन डिग्री चैनल। क्या दोस्तों टेन डिग्री चैनल करता है। दोस्तों भारत का ये सबसे बड़ा लार्जेस्ट आइलैंड है भारत का। ठीक है, ध्यान रखिएगा आइलैंड दोस्तों भारत का, विश्व का नहीं कह रहे हैं तो ध्यान रखना है। यहीं पे आपको दोस्तों ट्राइब मिलेगी सेंटिनलीज। क्या दोस्तों सेंटिनलीज मिलेगी। दोस्तों आपको पता है सेंटिनलीज जो थी वो कुछ समय पहले न्यूज़ में थी, कुछ साल पहले, नॉट कुछ समय पहले, कुछ साल पहले, क्योंकि दोस्तों आपको पता है वहां पर एक अंग्रेज गया था और दोस्तों वहां पर ट्राइब के द्वारा ये मारा गया था। ठीक है, इसलिए दोस्तों न्यूज़ में भी था, ये आपको याद रखना है, ये पूछा जाता है। अच्छा दोस्तों अंडमान में कुछ आइलैंड्स का नाम बदला गया था, लवलॉक आइलैंड बोला गया था दोस्तों, क्या जल्दी से बताइए, कुछ आइलैंड के नाम बदले गए थे, वो कौन कौन से आइलैंड थे वो आपको बताना है। चार आइलैंड थे, उनके नाम बदले गए थे। ठीक है, उनका आपको दोस्तों क्या करना है, कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में इस क्लास के बाद आप सभी लोगों को क्या करना है, उसमें आंसर करना है। ठीक है, हाँ शहीद बिल्कुल सही बता रहे हैं अंगद, एक तो शहीद था, बिल्कुल बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों अगले आ, सवाल के लिए, ठीक है। हैवलॉक, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए आपके स्क्रीन पर ही। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने क्या किए हैं दोस्तों, प्रीवियस ईयर के पेपर पे दोस्तों जो मॉडल पेपर था उसको हमने सॉल्व किया है आईबी एसए और एमटीएस के लिए। दोस्तों इसी तरीके के क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, आपने देखा होगा, ठीक है। अगर नहीं देखा तो प्लीज़ इसको जरूर गो थ्रू होइएगा। और जिन्होंने दोस्तों टेस्ट सीरीज स्टार्ट नहीं की टेस्ट सीरीज लगा लीजिए। और अभी आपके लिए दोस्तों कोर्स में चल रहा है ऑफर। कोर्स में दोस्तों आपको मैंने पहले ही बताया दोस्तों, इसी वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगी, COUPON Code अप्लाई कर लीजिएगा, गौरव एम जी, सॉरी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ G A U R A V M. दोस्तों इसको अप्लाई करते ही आपको यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और आप यहाँ पे तैयारी भी कर पाओगे। इस क्लास की पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी दोस्तों? इस क्लास की पीडीएफ मिलेगी टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे जाना है और सर्च करना है at the rate Gaurav sir testbook दोस्तों, या फिर आप इसको स्कैन भी कर सकते हो या डायरेक्टली सर्च कर सकते हो Gaurav Maurya sir testbook, ठीक है। मैं आपको दोस्तों लिंक प्रोवाइड कर देता हूँ चैट पे, लाइव चैट पे, जिससे आप वहां पर जुड़ सकते हो, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पर दोस्तों आपको लिंक ये मैंने लाइव चैट पे आप लोगों के लिए मेंशन कर दी है, तो यहाँ पर भी आप जुड़ सकते हैं। और दोस्तों इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त, लेकिन दोस्तों याद रखिए आज रात को हम फिर से मिलने वाले हैं, है ना। मंडे टू फ्राइडे अपनी क्लास होती है ना दोस्तों, रात को मंडे टू फ्राइडे 11 पीएम से 12 एएम तक, जहां पे हम करेंगे जीके का रैपिड फायर राउंड, मतलब जीके का जगराता। जल्दी जल्दी 60 मिनट में 60 सवाल हमें करने होते हैं, हम उसको कहते हैं रिवीजन क्लास, और वहां पे हमें फटाफट से आंसर करना होता है। तो इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त, लेकिन अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए फटाफट से दोस्तों, सब्सक्राइब लाइक और शेयर, और बेल आइकन बटन को दबा लीजिएगा, जिससे आपको सारे नोटिफिकेशन अप टू डेट मिले। क्योंकि देखिए जो टेलीग्राम पे जुड़ा है उनके लिए तो दोस्तों लिंक यहाँ पर मिल जाती है, क्योंकि मैं शेयर कर देता हूँ, बट जो नहीं जुड़े हैं उनके लिए दोस्तों नोटिफिकेशन के थ्रू उनको बहुत हेल्प मिल जाएगी। मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ, तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ रात को 11 से 12 बजे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा। आपका दोस्त अभी के लिए विदा लेता है, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।